आप शवीका हमारे यूटूब चैनल पे बहुत स्वागत है आईए आज नवगरह अस्तोत्र का पाट करते हैं जो भी भक्त सची स्रद्धा के साथ नवगरह अस्तोत्र का पाट करते हैं या इसका स्रवन करते हैं इसके स्रवन मात्र से है नवगरह आदी देवता का क्रपा प्राप्त होता है और कुंडिली में होने वाले दुष्प्रभाव भी इससे कम होते हैं और नवगरह देवता शभी प्रकार के शुक और शम्रिधी को परदान करते हैं तो आईए सुनते हैं स्रे नवगरह स्तोत्रम ओम स्रीनवग्रहस्तोत्रं ओम जपाकुषुमशंकाशं काशं काश्यपेयं महादुतिं तमोरिं सर्वपापगनं प्रणतोष्मी दिवाकरं दधीशंक तुशाराभं चीरोदार्नवसंभवं नमामीशशिनंसोमं शंभोरमकुटभूशनं धर्निगर्भशं भूतं विद्यूत कांति समप्रभं कुमारं सक्तिहस्तंतं मंगलं प्रणमाम्यःं प्रियंगुकलिकाश्यामं उरुपेणा प्रतिमंबुधं स्वम्यं स्वम्य गुणोपेतं तम्बुधं प्रणमाम्यःं देवानाम्चरेशिनाम्चा गुरुमकांचन सन्निभं बुद्धी भूतं त्रुलोकेशं तम्नमामी ब्रहश्पतिं हीमकुंद मृनालाभं दैत्यानं परमं गुरुं सर्वसास्त्रपवक्तारं भर्गवं प्रणमाम्यहं नीलांजन शमाभाशं रभीपुत्रं यमाग्रजं चायामार्तंड संभूतं तम्नमामीशनेश्चरं अरधकायं महाविर्यं चंद्रादेत्य विमर्दनं सेंगिकागर्भ संभूतंद तमराहुं प्रणमाम्यहं पलाश पुष्पशंकासं तारकाग्रह मस्तकं। रोद्रम रोद्रात्मकं घोरं तमकेतुं प्रणमाम्यहं इति व्यासम खोद्गीतं यह पठेत्सुष माहितः दिवावाय दिरात्रो विग्नशांतिर्भविष्यति नर्नारे नर्पानाम्चा भविदुष्वप्ननाशनम एश्वर्यमतुलम्तेशा मारोग्यम पुष्टिवर्धनम ओम स्रीमहर्शिव्यास विरचितम नवग्रह अस्तूत्रम शंपूर्णम जो भी भक्त सची सरदा के साथ इस नवग्रह अस्तूत्र का पाठ करते हैं या इसका स्रवन करते हैं उनके सभी विग्नों का नाश हो जाता है कभी भी घर में कोई विग्न या वाधा कभी नहीं आती तो प्रेमशे बूलिए नवग्रह देवता की जय